And welcome to my YouTube channel. आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर आपको M S physics entrance exam से रिलेटेड सारी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है और भी ग्रेजुएशन Physics से रिलेटेड काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे डिस्कस किए जाते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और यदि आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो आप उन्हें पर आई बटन के द्वारा जाके देख सकते हैं। आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं cuet pg 2022 के बारे में। आज अपन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके msc physics entrance exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। इससे पहले मैं चार वीडियोस रिलीज़ कर चुका हूँ, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उन्हें जाकर के देख सकते हैं। उनके अंदर भी मैंने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए हैं। आज अपन इसका पार्ट फिफ्थ यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर अपन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर मैंने प्रीवियस ईयर पेपर के जो क्वेश्चन है उन्हें इंक्लूड यहाँ पे किया है। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पे दे रखा है, the coordination number of FCC structure is. तो कोऑर्डिनेशन नंबर हमसे यहाँ पे डायरेक्ट पूछ लिया गया है एफसीसी स्ट्रक्चर के लिए, तो ध्यान रखिएगा एफसीसी के लिए जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो 12 यहाँ पर होता है। सेकंड जो क्वेश्चन है, in a body centred cubic lattice with the lattice constant a the atomic radius is. तो बीसीसी के लिए यहाँ पे आपसे एटॉमिक रेडियस की वैल्यू यहाँ पे पूछ ली, तो बीसीसी के लिए जो आर की वैल्यू होती है वो होती है root three A by four. Radius आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है बीसीसी के लिए। आप सारे स्ट्रक्चर यहाँ पे पढ़ सकते हैं, सिंपल क्यूबिक, बीसीसी, एफसीसी। और यदि आपको सॉलिड स्टेट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज पढ़ने हैं तो वो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे, आप उन्हें जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो बीसीसी के लिए जो रेडियस होगी यहाँ पे वो root three A by four होगी, तो आपका जो ऑप्शन बी है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चल आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। When an ideal monoatomic gas is expanded adiabatically from an initial volume V naught to 3 V naught, its temperature changes T naught to T, then T by T naught is. यदि किसी आइडियल मोनोएटॉमिक गैस को एक्सपांड किया जाता है एडियाबेटिकली तो उसका वॉल्यूम चेंज हो जाता है वी नोट से थ्री वी नोट, और उसका जो टेम्परेचर है वो टी नोट से टी चेंज होता है। तो अपन को रेशियो फाइंड आउट करना है टी बाई टी नोट का। तो एडियाबेटिक प्रोसेस के लिए आपको जो इक्वेशन है वो ध्यान होगी, टी वी की power gamma minus one equal to constant होता है। ये टेम्परेचर और वॉल्यूम में रिलेशन है। वैसे जो ओरिजिनल इक्वेशन होती है प्रेशर और वॉल्यूम में वो होती है पीवी की power gamma equal to constant. यदि आप उसको टेम्परेचर और वॉल्यूम में चेंज करोगे तो वो आएगी टीवी की power gamma minus one equal to constant. आपको इनिशियल टेम्परेचर और वॉल्यूम यहाँ पे दे रखा है, तो आप टी नोट वी नोट की power gamma minus one equal to T three V naught की पावर गामा माइनस वन यहाँ पे कर सकते हैं। मोनोएटॉमिक गैस के लिए जो गामा की वैल्यू है वो फाइव बाई थ्री यहाँ पे होती है। तो अपन यदि टी बाई टी नोट का यहाँ पे रेशियो निकालेंगे तो आपके पास निकल कर आ जाएगा वन बाई थ्री की पावर टू बाई थ्री, यानी कि आपका जो ऑप्शन बी है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप थर्मल Physics से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज मेरे चैनल पे जाकर पढ़ सकते हैं। वो I T J हमारी प्लेलिस्ट के अंदर मैंने इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज वहाँ पे कवर कराए हुए हैं। आपको सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज वहाँ पे मिल जाएंगे थर्मल Physics से रिलेटेड। मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा, जहाँ से जाकर के आप थर्मल Physics से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज भी पढ़ सकते हैं, जिसके अंदर मैंने डायरेक्ट शॉर्ट फॉर्मुलाज को वहाँ पे कवर किया है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ अपन को यहाँ पे दे रखा है at what velocity the kinetic energy of the body is equal to its rest mass energy. किस वेलोसिटी पे काइनेटिक एनर्जी उसकी रेस्ट मास एनर्जी के इक्वल होती है, तो वो वेलोसिटी आपको यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो आपको रेस्ट मास एनर्जी का फॉर्मूला यहाँ पे याद होगा, एम नॉट सी स्क्वायर यहाँ पे होता है, और काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है M minus M naught C square यहाँ पे होता है, जहाँ पे एम जो है इज इक्वल टू होता है M naught upon under root one minus V square by C square, जहाँ पे जो एम नॉट है वो रेस्ट मास यहाँ पे होता है। तो जो काइनेटिक एनर्जी वाली इक्वेशन है M minus M naught equal to C square, वो पूछ रहा है कि किस वेलोसिटी पे दोनों इक्वल होंगे, तो अपन दोनों को यहाँ पे इक्वल कर देंगे। इस इक्वेशन को जब आप सोल्व करोगे तो M minus M naught C square C square दोनों से मल्टीप्लाई होगा, फिर एम नॉट जो सी स्क्वायर उसको आप राइट हैंड साइड में भेज सकते हैं, तो M C square is equal to आ जाएगा two M naught C square यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे आप एम के लिए रख दीजिए, M naught upon under root one minus V square over C square, C square C square C square cancel out हो जाएगा, एम नॉट से एम नॉट कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर आप जब इस इक्वेशन को सोल्व करोगे तो सिंपल सी कैलकुलेशन आप इसको इजीली देख सकते हैं, और आपके पास जो यहाँ पे v की वैल्यू निकल करके आएगी root three by two C, यानी कि इस वेलोसिटी पे जो काइनेटिक एनर्जी वो उसकी रेस्ट मास एनर्जी के यहाँ पे इक्वल होगी, यानी कि जो आपका ऑप्शन नंबर ए है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The trace of two cross two matrix is four and its determinant is eight. If one of the eigen values two one plus iota, the other eigen value is. तो यहाँ पे टू क्रॉस टू मैट्रिक्स की अपन को ट्रेस दे रखी है और उसका डिटर्मिनेंट अपन को यहाँ पे दे रखा है। एक आइगन वैल्यू अपन को बता रखी है, दूसरी आइगन वैल्यू अपन को यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो आपको याद होगा कि जो ट्रेस होती है वो आइगन वैल्यूज का यहाँ पे सम होती है। यदि मान लेते हैं इसकी दो आइगन वैल्यू आएगी, क्योंकि टू क्रॉस टू मैट्रिक्स है तो दो आइगन वैल्यू होगी, तो उनका जो सम होगा lambda one plus lambda two वो ट्रेस के बराबर होता है और उनका जो प्रोडक्ट होता है वो उसके डिटर्मिनेंट के बराबर होता है। तो इससे हमारे पास दो इक्वेशन यहाँ पे बन जाएगी। एक आइगन वैल्यू अपन को यहाँ पे दे रखी है तो अपन लेमडा वन की जगह पे रख देंगे टू वन प्लस आयोटा। आप इसको इजीली सोल्व कर सकते हैं, तो आपके पास जो लेमडा टू है वो निकल के आ जाएगी टू वन माइनस आयोटा, यानी कि इसकी दू-, दूसरी जो आइगन वैल्यू है वो टू वन माइनस आयोटा होगी। आप इसे चेक भी कर सकते हैं, lambda one lambda, lambda one plus lambda two आप कर लीजिए, आपके पास ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स आ जाएगी। और आप जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स आ जाएगा। तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आइगन वैल्यू से रिलेटेड आपको इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज पढ़ने हैं तो आप मेरी मैथमेटिकल फिजिक्स वाली फॉर्मूला सीरीज को देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स अपन को यहाँ पे दे रखा है given that F one is equal to one, F dash one is equal to one और F double dash is equal to one अपन को यहाँ पे दे रखा है। एफ थ्री बाई टू की अपन को वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फंक्शन फाइंड आउट करना होगा, उसके बाद ही आप एफ थ्री बाई टू की वैल्यू यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो आपको F double dash is equal to one दे रखा है, इसे आप जब इंटीग्रेट करोगे तो आपके पास इक्वेशन आ जाएगी F dash x is equal to x plus C. ठीक है, अब यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू वन पुट कर दीजिए क्योंकि आपको एफ डबल डैश वन यहाँ पे दे रखा है। तो आप इसकी जब वैल्यू यहाँ पे वन पुट करोगे तो एफ डैश वन की वैल्यू आपको वन दे रखी है, तो सी की वैल्यू जो यहाँ पे आपके पास है वो जीरो निकल करके आ गई है।
अब आप इसका जब एक बार और इंटीग्रेशन यहाँ पे करोगे तो आपके पास एफ एक्स आ जाएगा, जो कि आएगा एक्स का integration x square by two plus of c. अब आपको एफ डैश वन भी यहाँ पे दे रखा है, तो जब आप यहाँ से सी की वैल्यू निकालोगे तो सी की वैल्यू आ जाएगी वन बाय टू। तो आपके पास फंक्शन आ चुका है f x is equal to x square by two plus one by two. ये आपके पास फंक्शन की वैल्यू यहाँ पे निकल करके आ चुकी है। एक्स की वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दीजिए थ्री बाई टू, जिस पे आपको फंक्शन की वैल्यू निकालनी है। तो थ्री बाई टू का square divide by two plus one by two, उसको आप जब सोल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी थर्टीन बाई एट, यानी कि आपका जो ऑप्शन नंबर डी है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो चलिए डिस्कस करते हैं question number seven. A two cross two matrix A has eigen value e की power iota pi by five and e की power iota pi by six. The smallest value of n such that a की power n is equal to one. A की एन की स्मॉलेस्ट वैल्यूज क्या होगी जिसके लिए ए की power n is equal to one यहाँ पे होगा। दो आइगन वैल्यूज आपको यहाँ पे दे रखी है, तो आपको यहाँ पे दे रखा है ए की power n is equal to one. अब आपको याद है कि जो आइगन वैल्यूज है उनका प्रोडक्ट डिटर्मिनेंट के बराबर होता है, तो ए की power n is equal to one आपको यहाँ पे दे रखा है। तो दोनों आइगन वैल्यूज की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, ई की power iota pi by five into e की power iota pi by six, दोनों का प्रोडक्ट वन होगा। ए की पावर एन चाहिए तो दोनों की पावर अपन एन यहाँ पे लगा देते हैं। अब आप जब ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे चेक करोगे तो उसके लिए आंसर यहाँ पे आपके पास निकल करके आ जाएगा ई की power iota pi by five into sixty, e की power iota pi by six into sixty. पाँच से सिक्सटी को आप ट्वेल्व टाइम्स यहाँ पे काट सकते हैं और सिक्स से सिक्सटी को टेन टाइम आप यहाँ पे काट सकते हैं। अब आपको याद होगा ई की पावर आयोटा थीटा का जो फॉर्मूला होता है वो होता है cos theta plus iota sine theta. इसी फॉर्म में अपन इसको खोल लेंगे, cos twelve pi plus iota sine twelve pi, और इसी प्रकार जो पीछे वाला उसको भी खोल लेंगे cos ten pi plus iota sine ten pi. अब आपको याद होगा कोस इवन पाई की जो वैल्यू होती है वन होती है, साइन पाई की वैल्यू यहाँ पे जीरो होती है। इसी प्रकार तो आप इसको यहाँ पे भी वन आ जाएगा, one plus zero one plus zero one into one one हो जाएगा, यानी कि पावर ए की पावर जो सिक्सटी होगी उसकी वैल्यू यहाँ पे वन होगी, यानी कि एन की मिनिमम वैल्यू सिक्सटी होगी, जिसके लिए ए की पावर सिक्सटी क्या होगा, वन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट अपन को यहाँ पे दे रखा है, A rigid triangular molecule consists of three non-collinear atoms joined by the rigid rods. The const constant pressure molecule molecular specific heat Cp of an ideal gas consisting of such volume is. अपन को Cp यहाँ पे फाइंड आउट करनी है, मोलर स्पेसिफिक हीट अपन को यहाँ पे फाइंड आउट करनी है एट कांस्टेंट प्रेशर, ठीक है। तो उसकी वैल्यू यहाँ पे कितनी आएगी, तो थ्री डी के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम आपके पास जो होती है वो थ्री एन माइनस के यहाँ पे होती है, जहाँ पे एन होता है नंबर ऑफ एटम और के होता है कंस्टेंट्स। तो एन यहाँ पे नंबर ऑफ एटम क्या है, थ्री है, और कॉन्स्टेंट्स भी क्या है यहाँ पे तीन है, क्योंकि थ्री डी की अपन यहाँ पे बात अपन कर रहे हैं। तो फॉर्मूला पे आप दोनों की वैल्यू रख दीजिए, three into three minus three, यानी कि आपके पास सिक्स यहाँ पे निकल करके आ जाएगा। अब आपके पास जो यू होता है, इंटरनल एनर्जी जो होती है वो होती है F by two R T, तो यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए six by two R T, तो यानी कि यू आपके पास आ गया थ्री आर टी। अब जो सी वी होती है वो होती है D U by D T, तो डी बाई डी टी अपन थ्री आर टी यहाँ पे रख देंगे, इसका आप जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो थ्री आर यहाँ पे निकल करके आ जाएगा। अब आपको मेन रिलेशन यहाँ पे याद होगा, उससे आप लिख सकते हैं C P minus C V is equal to R. तो जब आप यहाँ से सी पी निकालोगे तो आएगा सी वी प्लस आर, तो आप इसको थ्री आर प्लस आर करके फोर आर आपके पास यहाँ पे इसकी मोलर स्पेसिफिक यहाँ पे निकल करके आ जाएगी कांस्टेंट प्रेशर। तो आपका जो ऑप्शन नंबर सी है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ।
Consider the differential equation dy by dx is equal to xy. If y is equal to 2 at x equal to 0, then the value at x equal to pi will be. अपन को वैल्यू अपने फाइंड आउट करनी है, तो आपको यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है। दो वेरिएबल सेपरेशन मेथड से आप इसको सेपरेट यहाँ पे कर सकते हैं। एक्स वालों को एक तरफ रख लीजिए, वाई वालों को अलग तरफ, अलग तरफ रख लीजिए, तो d y by y is equal to x d x हो जाएगा। इंटीग्रेशन करोगे तो आप इधर log y आ जाएगा, इधर x square by two plus log of c आप इसको लिख सकते हो, ठीक है। X बराबर जीरो है, y की वैल्यू टू है, आप यहाँ से c की वैल्यू निकाल लोगे तो c बराबर आपके पास टू आ गया है, ठीक है। C की वैल्यू ऊपर यहाँ पे आप रख दीजिए। अब आप इसको जो सिंपल यहाँ पे सोल्व कर सकते हैं, log y is equal to x square by two plus log two, log two इधर ले जाइए, ठीक है। log a minus log b की प्रॉपर्टी से log a upon b हो जाएगा, और इधर आप इसको लिख सकते हैं, इधर से log आप हटाओगे तो इधर e की पावर यहाँ पे लग जाएगी। Y बाई टू इधर आ चुका है, e की power x square by two, y is equal to हो गया टू ई की power x square by two, x बराबर पाई पे वैल्यू चाहिए तो टू ई की power pi square by two आपके पास यहाँ पे निकल करके आ जाएगा। इस स्टेप में दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिएगा, log यहाँ पे हट चुका है, तब यहाँ पे e की पावर लगी है, तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। An electron has speed 4.8 10 to the power 5 meter per second, accurate to 0.012% with what accuracy the position of electron can be located. अपन को स्पीड यहाँ पे दे रखी है और एक्यूरेसी अपन को फाइंड आउट करनी है पोजीशन में, ठीक है। तो आपको यहाँ पे स्पीड दे रखी है तो अपन यहाँ पे सबसे पहले इसका मोमेंटम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेंगे और उससे आप निकाल सकते हैं पोजीशन में एक्यूरेसी, ठीक है। हाइजेनबर्ग प्रिंसिपल आपको यहाँ पे लगाना है, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है। तो वी आपको दे रखा है, एक्यूरेसी आपको दे रखी है इसकी, तो वी के लिए यहाँ पे पहले निकाल लेते हैं एक्यूरेसी से मल्टीप्लाई करके, तो point zero one two divide by hundred into four into ten to power five हम यहाँ पे जब अपन करेंगे तो आपके बाद डेल्टा वी की वैल्यू आ जाएगी fifty seven point six metre per second. अब आपको यहाँ पे याद होगा एक्स और पी एक्स में जो रिलेशन होता है वो होता है delta x into delta P x greater than equal to h cross by two होता है। आप यहाँ पे एक्स को इक्वल टू लेके सोल्व कर सकते हैं, तो डेल्टा एक्स जब आप यहाँ पे निकालोगे तो आएगा h cross upon delta P x. Delta P x को आप लिख सकते हैं two m delta V, two पहले से वहाँ पे है, पी आपके पास मोमेंटम है, इसको आप एम डेल्टा वी लिख सकते हैं। एम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का मास अपन रख लेंगे nine point one ten to the power minus thirty one K G into fifty seven point six metre per second square. इसको आप जब सोल्व करोगे तो डेल्टा एक्स की जो वैल्यू है वो ten to the power minus six metre यहाँ पे निकल करके आ जाएगी, यानी कि जो पोजीशन में अनसर्टेनिटी होगी वो टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर यहाँ पे होगी। तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन और ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इस तरह के अपडेट्स पाने के लिए, इस तरह के वीडियोस पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thanks for watching. Please like subscribe my YouTube channel.